श्री गणिश की विवाह की हम भगतों पता सुनाई रिधी से धी से हुआ था कैसे श्री गणिश विवाह दूलहा बन गणपत आये देव सब मंगल गाये दूलहा बन गणपत आये देव सब मंगल गाये दूलहा बन गणपत आये देव सब मंगल गाये जब गणिश जी बड़े हुए तो शिव गोरा ने किया विचार कितना अच्छा हो गोरा जो बस जाए इसका घरबार बोले गणपत से हे पुत्र कर लो आप विवाह दूलहा बन गणपत आये देव सब मंगल गाये दूलहा बन गणपत आये देव सब मंगल गाये लेकिन बोले श्री गड़ेश जी मुझको न प्याहर चाना है आपके श्री चर्णों में रहकर सेवा करते जाना है मन में विचार भी मेरे विवाह का आपने दोनों लाए दूलहा बन गणपत आये देव सब मंगल गाये बात नहीं माने गणपत बढ़ा शिव गोरा ने समझाया मोलेने कुछ सोचके फिर नारत जी को बुलवाया यत्र करो कुछ नारत जी जो गणपत मा नहीं जाये दूलहा बन गणपत आये देव सब मंगल गाये हाथ जोड बोले नारद मैं चक्कर कोई चलाता हूँ भले समय लग जाए उनको ब्यहा के लिए मनाता हूँ नारायड नारायड करते वो है ध्वार का आए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए नारद ने देखा के द्वार का दूलहन जैसी सजी हुई सोच रहे ये नारद जी के आज है कैसी खुशी हुई श्री क्रिष्न के महलों में फिर तो नारद जी आए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए बोले द्वार का धीश आकर आपने शान पढ़ा दी है सत्य भामा के संग में मुनी कल ही हमारी शादी है धन्य भाग है मेरे आप चो इस अवसर पे आए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए नारद मुनी तो अपने मन में और ही कुछ सोच रहे श्री क्रिश्न से हाथ जोड कर नारद जी ने वचन कहे द्वार का के सारे नरकल बन के बराती जाए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए सब नर बन जाए बाराती बस रह जाए नारी क्या हो यदी द्वार का पे आए संकट भारी खाली देख द्वार का को कोई दुश्मन चड़कर आए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए श्री क्रेश्न बोले नारद से आप ही हमें बताओ कौन करे रखवाली हमको नाम तो जरा सुझाओ द्वार का की रखवाली का कुछ आप ही करे उपाए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए सोच के कुछ मुनि नारद ने गडपत का नाम बताया श्री गड़ेश के रहते खत्रा नहीं कहीं पे आया वार का की रखवाली के लिए आप ही उन्हें मनाए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए सुन नारद की बाते त्रिष्ण पास गड़ेश के आए बोले हम सत्य भामा के सग प्याहर चाने जाए रक्षा करने द्वार का की कल आप नगर में आए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए बोले गडपत श्री क्रेश्ण से मत करना चिंता मेरे रहते दुश्मन कोई जाक भी ना सकता निश्चित होकर हे श्री क्रेश्ण कर ले आप विवाहर दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए नारद जी फिर अपनी चाल के बारे में सोचे श्री क्रेश्ण गय पास गड़ेश के नारद भी आपो होचे बोले ओ मारात में आपको ना ले जाना चाहे दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए श्री क्रिश्ण तो रोज रोज ही ब्याह रचाते हैं आपको आरे बैठे रहो वो यही तो चाहते हैं इसलिए तो बना के रक्षक आपको दिया बिठाए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए बोले नारद गडपत से कोई ऐसा यत्न हो जाए कल उस छलिया की बारात चड़ने ना पाए सारी मोशक सेना को कल गडपत आप बोलाए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए नारद मुनी की चाल ने अपना रंग दिखाया अब न रहूंगा मैं तो कुवारा उनकी समझ में आया सारी मोशक सेना को गडपत ने लिया बोलाए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए मोशक सेना को गडपत ने दिया है ये बतलाए जाएगी बारात जहां से खोद तो हो रस्ता देखूंगा वो मुझ से पहले कैसे करे विवाह दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए जो आदेश दिया गडपत ने हुआ है सब वैसा रात रात में सेना लेकर दिया रासता थो था धस गए सब बाराती जो भी उस रस्ते से आए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए श्री क्रिष्ण ने जान लिया ये है गडपत की चाल पूछो गडपत मन में आपके जो हो कोई सवाल मन की बात फिर गडपत ने मोहन को दिबत आए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए रोज रोज है श्री क्रिष्ण तुम ब्याहर चाते हो सारी उमर में रहू कुवारा क्या तुम ये चाहते हो प्रण किया है आपसे पहले होगा मेरा विवाह दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए बोले मोहन श्री गड़ेश से जो यही है बात भोले नात से हम करते हैं प्यहा की तेरे बात प्रित सेतिका रिष्टा लेकर विश्व रोप है आए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए दूला बन गडपत आए देव सब मंगल गाए सफल हो गए नारद ये गौरा शिव गए जान चतुर बड़े ही हो नारद जी श्री क्रिष्ण गयमान उत्तम है सभी देवों में ये गौरा मा के लाल जो पूझते गणेश को हो ते माला माल जो पूझते गणेश को हो ते माला माल जो पूझते गणेश को हो ते माला माल देवों में पूझनिय पहले है हमेश करते है शुरकाम तो कहते श्री गणेश आपको वरगान ये शिर गणेश ने दिया बद्धिबल से अपने ऐसा काम है किया जरा सुनलो भक्तो ये श्री गणेश की कथा जिसके सुनने मात्र से मिटती सब व्यथा उबटन से गणेश आप है बनाए फूझते है प्राण भी पहरे पे बिठाए बोनी माता जाती हो करने में स्थान बैठे रहना तब तक तुम बन के दर्वान करना पाए महलों में कोई भी प्रवेश बोले आप माता जैसा आपका देश लेकिन शिव भोले तब ही आही जाते है महलों के भी तर वो जाना चाहते है पत्तम है सभी देवों में ये गोरा मा के लाल जो पूझते गणेश को होते माला माल जो पूझते गणेश को होते माला माल बोले को आपने तो रोक है दिया बोले क्यूं बच्चे हमें टोक है दिया बोले गोरा मा का आदेश है यही करे ना प्रवेश बिना आज्या के कोई पहरे पे है इसलिए मुझे बिठाया आदेश गोरा मा का मैंने निभाया थोड़ी देर बाद तुम माबा आ जाना माता गोरास्तान जब तक करके आए ना वरजित है महलों में किसी का भी आना हुक्म अपनी माता का मैंने है माना कहने लगे भोले नंदी इससे समझाओ राह से हमारी इसे जल्दी हटाओ नंदी ने तो अपना सारा जोर लगाया अपनी जगह से तनक भी हिला नहीं पाया अपनी जगह से तनक भी हिला नहीं पाया उत्तम है सभी देवों में ये गोरा मा के लाल जो पूझते गणेश को हो ते माला माल जो पूझते गणेश को हो ते माला माल आ गए है देवी देव ते तो सारी ही किन तो बालक द्वार से हटा ही है नहीं मूले नाथ को तो बड़ा प्रोध है आया लेके ट्रिशूल उसकी और चनाया वाहर ट्रिशूल का तो जाए ना खानी गरदन भी नायक की काट ही डाली इतने में गोरा माता लोट के आई नाल पड़ा धरती पे देखना पाई बोली बोले नाथ तुमने ये क्या कर दिया मैंने भी नायक को ही था ये कहा प्राण मेरे लाल के तुम लोटा दो भोले तिरसे गड़ेश को जिन्दा कर दो भोले कहने लगे भोले के ये हो ना पाएगा शीश कोई दूसरा जो लेके आएगा उत्तम है सभी देवों में ये गोरा मा के राय जो पूझते गड़ेश को हो ते माला माल जो पूझते गड़ेश को हो ते माला माल जो पूझते गड़ेश को हो ते माला माल पूझते गड़ेश को हो ते माला माल पीठ फेर सोई माता अपने बच्चे से ऐसा कोई गोरा मुझको लाकर शीश दे पुत्र को शीश वो तो लग ही जाएगा जिन्दा गड़ेश तब हो ही जाएगा गोरा माने नंदी को फिर है पठाया लाओ शीश ऐसा जो भोले ने बताया नंदी चारो देशा में घूब ही आएए पीठ फेर कोई ऐसी माता ना पाए किन्तु एक हथनी उनको दी है दिखाई पीठ फेर अपने बच्चे से सोई बंदी शीश उसका ही लेके आए है भोले नाथ वो ही शीश फिर लगाए है गोरा मात फिर तो बड़ी हो गई है प्रसंद गज का शीश लग गया कहलाएगा जानन पुतम है सभी देवों में ये गोरा मा के लाल जो पूझते गणेश को हो ते माला माल जो पूझते गणेश को हो ते माला माल जो पूझते गणेश को हो ते माला माल खेल रहे एक दिन गणेश कार तिक बातों ही बातों में लग गई है सिदक कहने लगे कार्थिक मैं तुमसे हो बड़ा होने चाहिए मेरी सबसे पहले पूझा भाईया की बातों सुन गणेश मुस्काए पैसला इस मात का ना ऐसे हो पाए ब्रभाजी के पास चलो दोनों चलते है उत्तम है कौन वो बता सकती है ब्रभाजी के पास आए दोनों ही भाई मन में जिग्या साथी वो भी बताई ब्रभाजी ने जो सुना है उनका ये प्रश्टू नगेश मुस्काने वो अपने बन ही मत बोले के हम पैसला करना पाएंगे विश्णु जी के पास जाओ वो बताएंगे विश्णु जी के पास जाओ वो बताएंगे उत्तम है सभी देवों में ये गोरा मा के लाल जो पूझते गणेश को होते माला माल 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 विश्णु जी के पास जाओ वो बताएंगे विश्णु जी के पास जाओ वो बताएंगे उत्तम है कौन हमें ये तो दो बता सुनकर ये प्रश्ण दुविधां में पड़ेंगे किसको कहें छोता और कौन है बड़ेंगे विश्णु जी बोले हम ये कह नहीं सकते बोले जी उत्तर है इसका दे ही सकते प्रश्ण का उत्तर तुम्हें जो जानना कुछ बोले नाथ से न करेंगे मना दोनों भुले नाथ के पास में आए हाथ जोड कर दिया शीश जुकाए बोले के जानना ही चाहते है हम दोनों ही भाईयों में कौन है उत्तर सुनके भुरे नाथ ने इतना ही है कहा चक्कर ब्रह्मान का जो पहले दे लगा उत्तर है सभी देवों में ये गोरा मा के लाई जो पूझते गणेश को हो ते माला माल जो पूझते गणेश को हो ते माला माल ये ओना मा के लग्तर करते तेरा मतर जो पूझते गणेश को हो ते माला माल जो पूझते गणेश को हो ते माला माल कारतिक ने सोचा था मन में कुछ और सुनके वो उड़ गए है लेके अपना मौर लेकिन गणेश रहे वही बेखडे छोटा सा मूशक है कितने वह बड़े अपनी बुधी गण पत ने फिर नगाई लेके मौर उड़ गया है कारतिक भाई ओ शक और मौर की तो कोई होड ना होसला भी किंतो ना चाही तोड ना बुधी बन अपना है फिर अजमाया चकर शिव गौर आता ही लगाया मात पिता से कून होता है बढ़ कर समझा ब्रभाण्ड और लगा दिया चकर जैसे ही कारतिक लोट के आए आगे गणेश को वह अपने से पाए पुत्तम है सभी देवों में ये गोरा मा के लाल जो पुझते गणेश को होते माला माल जो पुझते गणेश को होते माला माल पुझते गणेश को होते माला माल जो पुझते गणेश को होते माला माल कहने लगे भोले भी जई हुए गणेश इस कथा से भग तो मिलता है उपदेश मात पिता से बढ़कर और कौन है चरणों में इनके बस्ता ब्रमांड है करनो भग तो इनकी तु चरण बंदना मून कर भी मात पिता को न भूलना करनो चार धाम के तुम चाहे तो दर्शन मात पिता के छूनो चाहे तो चरण मात समदेवी पिता है भगवान भूल कर भी इनका न करना अपमान कहते हैं सारे ये वेद और पुरान मात पिता का करना चाहे सम्मान भप्ती कुछ जो तुम को करनी है गुल्शन मात और पिता को करना पहले वंदन मात और पिता को करना पहले वंदन पुत्तम है सभी देवों में ये गौरा मा के लाल जो पुझते गणेश को होते माला माल जो पुझते गणेश को होते माला माल किको ना मा के लेके लाल करनेश को होते माल